हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। ये हमारा थर्ड पार्ट है एलसीएस का, जिसमें हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं बॉटम अप्रोच को लगा के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ रिकर्सिव इक्वेशन कैसे निकलेगी हमारी, ठीक है, रिकर्सिव ट्री कैसे बन रहा था और हमने किस तरह से चॉइस डायग्राम को क्रिएट किया। और उससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि एलसीएस क्या है, इसको किस तरह से यूज़ किया जाता है, क्यों यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं, बॉटम अप्रोच से एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब मैं क्वेश्चन क्यों सॉल्व करवा रहा हूँ, ताकि आपको थोड़ा ज़्यादा आइडिया बन जाए कि किस तरह से यहाँ पर हमारा जो बॉटम अप्रोच है वो किस तरह से काम करती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कुछ वैल्यू ले लेता हूँ, जैसे एक्स की मैंने वैल्यू ली ए बी सी ई, ये मैंने वैल्यू ली, और वाई की वैल्यू ली मैंने यहाँ पर बी सी ई, ठीक है, ये वैल्यू ली, और यहाँ पर पी ले लीजिए, ठीक है, ये मैंने वैल्यू ली। तो हमारे पास पता है हमें कितने हैं, चार बाई चार का है, मतलब ये इसके इनपुट कितने हैं, चार हैं, और इसके कितने इनपुट हैं, चार हैं। तो यहाँ पर मैट्रिक्स कितनी बनेगी, पाँच बाई पाँच की यहाँ पर इसकी मैट्रिक्स बनेगी, ठीक है। एक्स वाली वैल्यू को मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, वाई वाली को ऐसे दिखा रहा हूँ, ठीक है। एक्स वाली यहाँ पर है, तो ये हमारी जीरो पोजीशन होगी, ये one position, two position, three position, four position, five position, इस तरीके से जीरो यहाँ पर होगी, one position, two position, three position और फोर पोजीशन, ठीक है। अब देखिए वैल्यूज क्या कहेंगे, जैसे ए आया, बी आया, सी आया, ई आया, ठीक है। मैं थोड़ा बड़ा मैट्रिक्स ले लिया, कोई बात नहीं, चल जाएगा काम। यहाँ पर यहाँ पर ये पी है और आपका बी है और आपका सी है और आपका ई है, ठीक है। अब इसको हमें निकालना है, तो यहाँ पर देखिए जीरो जीरो मतलब जब एक्स की जो वैल्यू होगी, मतलब वहाँ पर क्या होगा, एक्स की जो कैरेक्टर की लेंथ है वो जीरो है और वाई की वाई की जो कैरेक्टर है इसकी लेंथ भी आपकी जीरो है। ये जो है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जहाँ पर एक्स कैरेक्टर जीरो है, वाई कैरेक्टर जीरो है। और ये ब्लॉक किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जहाँ पर एक्स कैरेक्टर जीरो है लेकिन वाई में एक कैरेक्टर है, ठीक है। और ये वाला पार्ट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसमें ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि एक्स में कैरेक्टर कितने जीरो हैं, वाई में कितने हैं, ठीक है, वाई में कितने हैं, दो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें पता है अगर एक्स या वाई में से एक भी जीरो हो जाता है तो आउटपुट क्या होता है, जीरो जीरो, तो इसका आउटपुट तो जीरो जीरो आएगा। और यहाँ पर इनका आउटपुट क्या आएगा, यहाँ पर इनका आउटपुट भी जीरो आएगा, क्योंकि यहाँ पर वाई जीरो है, चाहे एक्स की वैल्यू कुछ भी हो। अब हमें निकालना है ये वाली वैल्यू, ठीक है। ये वैल्यू कैसे निकलेगी, इसमें एक्स एक कैरेक्टर है और वाई एक कैरेक्टर है, और कैरेक्टर क्या है, इसमें पी है और ए है। देखिए जब आपका कैरेक्टर मैच नहीं करता है उस कंडीशन में क्या होता है, मैच में तो हमें पता है हम लोग क्या करते हैं, साइज को छोटा कर देते हैं, ठीक है। अभी हमने क्या पास करा, वन और वन पास किया। अगर मैच कर जाता तो मैं क्या करता, दोनों के साइज को छोटा कर देता, मतलब जीरो जीरो कर देता, ठीक है। और जीरो जीरो पर हमारी वैल्यू क्या है, जीरो है, लेकिन यहाँ पर हमारे केस में कैसा है, मैच नहीं हो रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, दो कंडीशन बन रही है इसमें, क्या बन रही है, या तो मैं एक्स को, एक्स की वैल्यू को क्या कर दूँ, कम कर दूँ, ये जीरो वन हो जाए या तो ये वन जीरो हो जाए। इसमें क्या करा, y की वैल्यू को कम करा, इसमें क्या करा, y की वैल्यू को कम करा, y माइनस किया और इसमें x की वैल्यू को माइनस किया, मतलब x में से x का साइज कम किया, इसमें y का साइज कम किया, तो यहाँ पर जीरो वन हो गया। और जीरो वन क्या वैल्यू दे रहा है, देखिए जीरो वन दे रहा है ये वैल्यू, ये क्या है, जीरो वन को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स जीरो वाई वन, ये जीरो वन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और आपका वन जीरो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब डायगोनली, ठीक है। जब हमारा मैच नहीं कर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, डायगोनली में जो मैक्सिमम होगा उसकी वैल्यू रख लेंगे। तो इन दोनों में से डायगोनली में से मैक्सिमम वैल्यू क्या है, जीरो है दोनों में, तो यहाँ पर जीरो आ जाएगी, ठीक हो गया। अब इसकी वैल्यू निकाल लें, ये वैल्यू ये ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वन टू को, मतलब यहाँ पर क्या है वन कॉमा टू सॉल्व हो रहा है। अगर मैच कर जाता तो क्या होता, ये जीरो कॉमा वन होता, ठीक है। अगर मैच कर जाता, नहीं मैच करेगा तो क्या मैच कर रहा है, पहले देखिए नहीं मैच कर रहा है, क्योंकि ये पी है ये बी है, मैच नहीं कर रहा है। मैच नहीं करेगा तो क्या होगा, एक बार आपका एक्स कम होगा, एक्स कम हो जाएगा तो ये हो जाएगा जीरो टू, और एक बार क्या हो जाएगा आपका वाई कम हो जाएगा, ये वाई माइनस लिखना है, वाई का साइज कम हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा वन वन, ठीक है, वन वन। अब देखिए वन वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वन वन इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वन है नहीं, वन वन है ये, और जीरो टू यहाँ पर जीरो टू है ये, फिर से डायगोनल की वैल्यू मैच हो रही, मैच नहीं हो रहा है तो हो रही डायगोनल की वैल्यू मैच, इन दोनों में मैक्सिमम क्या है, कोई नहीं है मैक्सिमम, तो जीरो ही आएगा, ठीक है। अब इसी तरह से ये वाला कैसे निकलेगा, अगर मैच नहीं कर रहा है तो फिर से डायगोनल की वैल्यू देखेंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए जब हमारा पी और ए मैच नहीं कर रहा था तो हमने ये दो डायगोनल की वैल्यू देखी। जब हमारा पी बी, यहाँ से पी आया, इधर से पी आया, इधर से बी आया, जब यहाँ से दोनों मैच नहीं कर रहे तो क्या देगा, डायगोनल की वैल्यू देखिए। अब यहाँ पर जो वैल्यू आएगी ये भी अगर मैच नहीं कर रही, क्योंकि मैच नहीं करी, पी और सी मैच नहीं कर रहे, तो क्या डायगोनल की वैल्यू आएगी, डायगोनल में से जो मैक्सिमम होगा जीरो आ गया, ठीक है। और इन दोनों में से क्या पी और ई मैच कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर क्या आएगा, डायगोनल की वैल्यू आएगी, ठीक है। इसको क्रॉस कर लीजिए, यहाँ पर कुछ नहीं है, तो यहाँ पर क्या डायगोनल की वैल्यू आएगी, जीरो आ गया मतलब, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। अब देखिए बी और ए मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, तो क्या होगा, डायगोनल की वैल्यू आएगी, डायगोनल क्या है जीरो जीरो, जीरो में से जो मैक्सिमम होगा जीरो आएगा, ठीक है। इसमें बी और बी मैच कर रहा है, जब मैच कर रहा है तो उस केस में क्या हो रहा है, उस केस में देखते हैं क्या हो रहा है। यहाँ पर वैल्यू क्या है टू टू, ठीक है, मतलब हमारे फंक्शन में टू टू पास हो रहा है, जब मैच कर जाएगा तो क्या हो जाएगा वन वन हो जाएगा, क्योंकि दोनों की वैल्यू घट जाएगी, ठीक है। रिकर्सिव इक्वेशन मैंने आपको बताया था, रिकर्सिव इक्वेशन को रेफर कर लीजिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में बताया है, या फिर नोट्स खोल के रखिए अपने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा वन वन, वन वन क्या है, वन वन यहाँ पर है ये, ठीक है, मैच कर जाएगा तो वन वन रिटर्न होगा, उसके साथ प्लस वन भी कर रहे हैं। रिकर्सिव इक्वेशन देखिए जब मैच कर जा रहा है, ये वाला मैच का केस था, मैच वाले केस में आउटपुट जो निकल के आ रहा था साइज माइनस करके, जो कि वन वन है हमारे केस में, इसमें वन प्लस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ कितना आएगा, वन आ जाएगा, ठीक है, वन आ गया क्योंकि यहाँ से वैल्यू आई उसमें प्लस कर दिया वन। फिर बी और सी मैच कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो डायगोनल में जो मैक्सिमम होगा उसको ले लेंगे, डायगोनल में वन मैक्सिमम है, वन को ले लेंगे। और फिर बी और ई मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, तो डायगोनल में जो वैल्यू होगी उसको लिख लेंगे, तो यहाँ पर वन आ गया। अब देखिए सी और ए मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, नहीं मैच करेगा तो डायगोनल में जो मैक्सिमम होगा उसको ले लेंगे, जीरो आ। सी और बी मैच कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो जो डायगोनल में मैक्सिमम होगा उसको ले लेंगे, वन आ गया।
फिर सी और सी मैच कर रहा है, हाँ मैच कर रहा है, मैच करेगा तो उस केस में क्या होगा, क्या कर रहे थे मैच होगा तो जो ये वाली वैल्यू है इसको लेंगे और इसमें वन को प्लस कर देंगे तो कितने हो गए, टू हो गए। अब सी और ई मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है तो डायगोनल जो वैल्यू होगी वो ले लेंगे, मतलब टू ले लेंगे यहाँ पर। ई और ए मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है तो डायगोनल में जो वैल्यू होगी उसको मैक्सिमम ले लेंगे, जीरो जीरो आ गया। इसी तरह से ई और बी मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, जो मैक्सिमम होगा उसको ले लेंगे, वन है मैक्सिमम। फिर ई और सी मैच कर रहा है, नहीं मैच कर रहा है, जो डायगोनल मैक्सिमम होगा उसको ले लेंगे, मतलब टू है मैक्सिमम इसको ले लिया। और फिर क्या करना है, ई और ई मैच हो रहा है, मैच होगा तो क्या होगा, यहाँ पर से वैल्यू लेंगे और उसमें वन प्लस कर देंगे, मतलब थ्री। अब यहाँ पर जो आंसर आएगा ये किसको आंसर दिखा रहा है, ये आंसर दिखा रहा है फोर बाई फोर का, मतलब जब एक्स की वैल्यू फोर थी वाई की वैल्यू फोर थी, वही हमने पूछा था स्टार्टिंग में, एक्स की वैल्यू फोर और वाई की वैल्यू फोर पे, क्योंकि हमारे चार इनपुट है दोनों में, ठीक है। तो आउटपुट कितना निकल के आ रहा है, तीन, मतलब तीन सबसीक्वेंस है बी सी ई और यहाँ पर B C E, largest subsequence क्या है, बी सी ई है। अब देखिए ये जो टेबल बनी इससे आप क्या कर सकते हैं, ये भी निकाल सकते हैं कि लार्जेस्ट कॉमन सबसीक्वेंस क्या बना। हमें तो यहाँ जैसे दिख रहा है एग्जाम्पल से कि पी क्यू बी सी ई बना है, ठीक है, लार्जेस्ट। अगर बहुत बड़ा डाटा हो तो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर इसको समझते हैं। देखिए कि आप टेबल से भी डायरेक्ट कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहले थ्री थ्री से स्टार्ट करेंगे, लास्ट वाली नोट से स्टार्ट किया, और ये कहाँ से आया है थ्री, ये डायगोनल में से आया है, डायगोनल में वन प्लस करके, क्योंकि मैचिंग हो रही है, ई और ई मैच हो रहा है ना, तो यहाँ पर क्या हुआ, डायगोनल से आया, डायगोनल से आया, तो जो सबसे पहले मैच होगा उसको लिखेंगे, ई और मैच हो गया, ई को लिखेंगे और ई कहाँ से ऐसे राइट टू लेफ्ट लिखेंगे, ठीक है। तो ये टू से आया है, टू में वन प्लस करके हमें ये पता चला। अब टू कहाँ से आया, टू मैच हो रहा है, मैच हो रहा है, ये भी डायगोनल से आया है, यहाँ से वन से, यहाँ पर से, तो यहाँ पर लिख देंगे सी। अब ये वन कहाँ से आया, ये वन आया है डायगोनल से, क्योंकि मैच हो रहा है बी से बी, तो यहाँ पर ये डायगोनल से आ गया जीरो से, बी और बी को लिख लेंगे। और ये जीरो कहाँ से आया, या तो इससे आया होगा या तो इससे आया होगा, ठीक है। अगर मैं ऊपर की तरफ जाता हूँ तो यहाँ पर हमें जीरो मिल रहा है, और जब हम यहाँ पहुँच जाते हैं जीरो जीरो में तो हम स्टॉप कर लेते हैं, तो बी सी ई हमारा आउटपुट है, ठीक है। ये तो काफ़ी आसान पड़ गया, डायगोनल डायगोनल पे हमें मिल गया। अब थोड़ा अलग देखेंगे, ठीक है, एग्जाम्पल जिसमें हम थोड़े और वैल्यूज़ को लेंगे। जेड और बी मैक्सिमम होगा जीरो लिख देंगे, यहाँ मैच नहीं कर रहा है तो जीरो लिख देंगे, दोनों में से मैक्सिमम देखेंगे, ठीक है। इसी तरह से यहाँ क्या आएगा, यहाँ भी यहाँ पे जीरो आ जाएगा, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, क्योंकि किसी से मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। अब देखिए इसी तरह ई ए से मैच कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो मैक्सिमम इन दोनों का मैक्सिमम लेंगे डायगोनल में, यहाँ पर ऊपर और लेफ्ट में, तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ भी मैच नहीं कर रहा है तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, यहाँ पर ई है हमारा, तो यहाँ पर देखिए ई और ई मैच हो गया तो डायगोनल से वैल्यू उठाएंगे, इसमें प्लस वन कर देंगे तो वन हो जाएगा यहाँ पर। इसी तरह से ई और पी मैच नहीं कर रहे हैं तो क्या होगा, डायगोनल से वैल्यू उठेगी और जो मैक्सिमम होगी वो ले लेंगे तो वन होगा। इसी तरह से ई और क्यू मैच नहीं करेंगे तो डायगोनल से वैल्यू उठेगी, मतलब यहाँ से वैल्यू उठाएंगे दोनों में से, दोनों में से एक, और यहाँ पर वन कर देंगे। इसी तरह से यहाँ पर भी ऐसी होगा, ई और आर मैच नहीं करेंगे तो इन दोनों वैल्यू देखेंगे और जो मैक्सिमम होगी इसको लिख लेंगे, वन आया, यहाँ पर भी वन आएगा और यहाँ पर भी वन आएगा। क्यू और ए मैच हुआ, नहीं मैच हुआ, तो यहाँ पर इन दोनों में से जो वैल्यू होगी मैक्सिमम उसको ले लेंगे जीरो। फिर इसी तरह से आपका क्यू और बी मैच नहीं होगा तो इन दोनों में से मैक्सिमम होगी इसको ले लेंगे, और आपका क्यू और ई इन दोनों में से मैक्सिमम होगी इसको ले लेंगे, जो क्या आएगा वन, ठीक है। फिर क्यू और पी मैच नहीं होगा तो यहाँ पर इन दोनों में से जो मैक्सिमम होगा वन और वन में से मैक्सिमम क्या है, वन है, ठीक है, वन आ गया। अब देखिए क्यू और क्यू मैच हो गया तो डायगोनल की वैल्यू लेंगे यहाँ से और इसमें प्लस कर देंगे वन, ठीक है। तो वन में वन प्लस हुआ कितना आएगा, टू आ गया। क्यू और आर मैच हुए, नहीं मैच हुए, तो डायगोनल की यहाँ पर से टू और वन में से कंपेयर करेंगे, मैक्सिमम क्या है, टू है, तो यहाँ पर टू आ जाएगा। इसी तरह से क्यू और एस मैच नहीं हुआ तो मैक्सिमम होगा उसको लिख लेंगे टू, और क्यू और टी जो मैक्सिमम होगा उसको लिख लेंगे टू। इसी तरह से आर और ए मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है मैच, तो यहाँ पर इन दोनों में से ये वाले पॉइंट में से वाले में से जीरो में से जीरो, मैक्सिमम क्या है जीरो, और ए और आर और बी मैच नहीं होंगे तो यहाँ पर जीरो का जीरो ही आएगा। यहाँ पर कितना आ जाएगा, जो मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम क्या है वन, और यहाँ क्या है वन, यहाँ क्या पर है टू है, मैक्सिमम टू आ जाएगा। और आर से आर मैच हो गया, मतलब डायगोनल की वैल्यू में वन प्लस हो जाएगा, मतलब यहाँ पर आ जाएगा तीन। फिर क्या होगा, थ्री और टू में से मैक्सिमम क्या है थ्री है, क्योंकि यहाँ पर मैच नहीं हो रहा है, आर और एस मैच नहीं हो रहा है, और यहाँ पर आर और टी भी मैच नहीं होगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री का थ्री वैल्यू। अभी लास्ट में क्या होगा, टी ए से मैच करेगा नहीं, तो यहाँ पर जीरो जीरो में से मैक्सिमम जीरो होगा, यहाँ पर भी जीरो आएगा, यहाँ जीरो से मैक्सिमम क्या होगा वन, यहाँ पर आएगा वन, यहाँ पर कितना आएगा टू, यहाँ पर कितना आएगा थ्री, यहाँ पर कितना आएगा थ्री, और टी और टी मैच हो जाएगा तो डायगोनल से वैल्यू ले लेंगे और उसमें प्लस कर देंगे वन, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर। तो ऐसे चार सब स्ट्रिंग है, जैसे में दिख रही है ई क्यू आर और टी, जैसे ई क्यू आर और टी, ठीक है। अब देखिए ये फोर बाई फोर कैसे आया, टी की वजह से, क्योंकि टी टी है। ये कहाँ से आई वैल्यू, यहाँ से आई तीन से, ठीक है, क्योंकि थ्री में क्या है और वन प्लस किया है तो यहाँ पहुँचे। क्या ये मैच कर रहा है, नहीं मैच कर, नहीं मैच करेगा तो दो कंडीशन बनेंगी, या तो हम ऊपर को चले जाऊँ। अब देखिए ये थ्री जो आया, थ्री कहाँ से आया, ये वाले थ्री से आया, तो इधर चले गया मैं। क्या ये मैच कर रहे हैं, मैच कर रहे हैं, और मैच कर रहे हैं तो इनको लिख दूंगा, मतलब आर को लिख दूंगा, और ये कहाँ से आया, इस टू से आया, तो यहाँ टू में पहुँच गया, ठीक है। अब ये टू कहाँ से आया है, और यहाँ पर भी ये भी मैच कर रहा है, तो यहाँ पर इसको भी लिख दूंगा, और ये कहाँ से आया, इस वन से आया है। अब ये जो वन है ये कहाँ से आया, ये मैच कर रहा है, पी नहीं मैच कर रहा है, तो कहाँ से आया, इधर से आया, इसमें चले गया, ई मैच कर रहा है, कर रहा है, तो इसको लिख दूंगा ई को। और ये कहाँ से आया, ये यहाँ से आया इस जीरो से, ठीक है। और ये जीरो कहाँ से आया, या तो इससे आया होगा या तो इससे आया होगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पहुँच जाता हूँ तो ये कंप्लीट हो गया, इधर मैं रुक जाऊँगा, ठीक है, कंप्लीट हो चुका है ये। अगर मैं इधर जाता हूँ इस वाले में, ठीक है, इस वाले में जाता हूँ तो मैच हो रहा है, नहीं मैच हो रहा है, और जब मैच नहीं होगा तो कहाँ पर आएगा, या तो इससे आया होगा या तो इससे आया होगा, इन दोनों में से कहीं भी जाऊँगा तो कंप्लीट हो जाएगा। मतलब इतना हमारा क्या हो जाएगा, ये सीक्वेंस निकलेगा जो हमें निकल निकल के आ रहा है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एल्गोरिदम देखेंगे इसका, टॉप बॉटम अप्रोच का, यहाँ पर मैं आपका थोड़ा सा टाइम लेना चाहूँगा। यहाँ पर आपको स्क्रीन में हमारा चैनल दिखाई दे रहा होगा CS Geeks। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, कोडिंग को पढ़ाते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को पढ़ाते हैं, जैसे C, C plus plus, Java, Kotlin, Go, ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को हम पढ़ाते हैं। और हम लोग यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स के बारे में भी आपको बताते हैं, जैसे एंगुलर जे एस, व्यू जे एस, ठीक है, हम रेस्ट ए पी आईज़ के बारे में भी हमको बताते हैं कि रेस्ट ए पी आईज़ क्या होती हैं, ए पी आईज़ क्या होती हैं, किस तरह से काम करती हैं। तो अगर आपको इन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें फॉलो कर सकते हैं।